Hello student, my name is Ajay. मैं आपको क्लास ट्वेल्व का कॉमर्स का BUSINESS MATHEMATICS AND STATISTICS करवा रहा था, जिसमें हमने chapter two exercise two B का क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया था पूरी तरह से। आज हम करेंगे एक्सरसाइज टू सी, ठीक है। एक्सरसाइज टू में क्या है, ज्योमेट्रिक मीन। जैसे हमने अर्थमेटिक मीन किया था वैसा ही अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में अर्थमेटिक मीन था, वैसा ही इसमें GEOMETRIC PROGRESSION में ज्योमेट्रिक मीन है, ठीक है, मगर फॉर्मूलाज अलग होंगे। जैसे अर्थमेटिक मीन में हम क्या करते थे, इन दोनों का सम करके टू से डिवाइड करके ये बीच वाला लेके आते थे, ठीक है। यहाँ पर भी ये A B C GEOMETRIC PROGRESSION में है, इन दोनों का ए और सी का ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा, बी होगा, ठीक है। बी को हम क्या चीज़ से डिनोट करेंगे, कैपिटल जी से। क्या करेंगे हम, कॉमन रेशियो निकालेंगे। कॉमन रेशियो क्या होता है, second term divided first term. फिर यहाँ पर और आगे बढ़ेंगे तो third term divided second term, ऐसे की ओर आगे की ओर बढ़ते जाता है, ठीक है। तो जी मल्टीप्लाई, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ अभी common ratio is equal to second term, R से डिनोट करते हैं इसको, स्मॉल आर से। तो जी इंटू जी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किए, आई ए इंटू बी, ठीक है। तो क्या आया हमारा, G square equal to A B, G equal to square उधर होगा, ये रूट ए बी हो जाएगा, मतलब बोथ साइड स्क्वायरिंग रूट करेंगे तो इस पर स्क्वायर रूट लगेगा तो ये क्या हो जाएगा, जी स्क्वायर का जी आई ए रूट अंडर ए बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिर्फ दो ज्योमेट्रिक मीन अगर निकालना है, दो नंबर का, अ, मतलब तीन दिया हुआ है, दो नंबर दिया हुआ है, दो नंबर का बोला जाएगा कि ज्योमेट्रिक मीन फाइंड कीजिए, तो ये वाला फॉर्मूला लगाइएगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आता है तो उसके लिए हम लोग कुछ ऐसा डेफिनेशन पढ़ेंगे यहाँ पर भी, और उसको उस फॉर्मूला देखेंगे, ठीक है। Insert an geometric mean between two given quantities, ठीक है। दो गिवन क्वांटिटीज रहेगा, उसमें बोल देगा कि आपको ज्योमेट्रिक मीन दो फाइंड कीजिए, थ्री फाइंड कीजिए, फोर ज्योमेट्रिक मीन फाइंड कीजिए, फाइव ज्योमेट्रिक मीन फाइंड कीजिए, ठीक है, सिक्स सेवन जो जितना भी दे सकता है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, let A and B are two given quantities. A के बीच में हम क्या मान लेंगे, G one G two G three G four dot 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 G N, दो भी रह सकता, तीन भी रह सकता, चार भी रह सकता, पाँच छः सात आठ नौ दस कुछ भी रह सकता, तो हम लोग एन तक ले लेते हैं, ठीक है। उसके फाइनली लास्ट में एक बी है। तो यहाँ नंबर ऑफ टर्म्स क्या हुआ, वन से एन तक तो था ही, ठीक है, एन तक, और एक दो एक्स्ट्रा भी है मेरा ए और बी, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स। तो हम लोग टोटल ले लेंगे क्या, एन प्लस टू। तो यहाँ पर देख रहे हैं लास्ट टर्म तक क्या लिए हैं, बी के बराबर nth term N plus two, ठीक है, एन प्लस टू टर्म, ठीक है। फॉर्मूला हम जानते हैं एन टर्म इक्वल टू क्या होता है, A into R N minus one T N plus two, क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स मेरा कितना है, एन प्लस टू है, ठीक है।
A R N plus two minus one. ये समझ में आया एन प्लस टू क्या है? One two three four five six, यहाँ तक एन तक हो गया। और फिर दो मेरा एक्स्ट्रा है जिसको हम प्लस टू ऐड किया, ए और बी, ठीक है। तो यहाँ पर हम पुट किए एन की जगह एन प्लस टू, क्योंकि ये नंबर ऑफ टर्म्स मेरा क्या है, एन प्लस टू है, एन प्लस टू पुट कर दिए, या माइनस वन है, एन प्लस वन हो गया, ठीक है। तो बी ए क्या करेगा, इधर डिवाइड करेगा तो बी बाई ए लिखेंगे, ठीक है, एन प्लस वन। क्या करेंगे हम, एन प्लस वन से बोथ साइड डिवाइड कर देंगे, इधर भी इसके पावर में एन प्लस वन, इधर भी एन प्लस वन, ठीक है, डिवाइड किया जा सकता है बोथ साइड में। तो एन प्लस वन डिवाइड किया तो यहाँ क्या बचा वन, यहाँ था वन प्रेजेंस, डिवाइड किया तो एन प्लस वन हो गया, ठीक है। अब इसी में वेरिएबल तरीके से बता रहे हैं कि कैसे निकाला जाता है, हमको बस ये फाइंड करना है, उसके बाद हम फाइंड करके निकालेंगे, ठीक है। फर्स्ट GEOMETRIC टर्म जो है mean, first term into ratio लेते हैं हम लोग, क्या लेते हैं, ए लेते हैं, फिर ए आर, अगर नहीं पता है तो ए आर स्क्वायर, फिर क्यूब, ऐसे क्यों और आगे बढ़ते हैं, तो ऐसा ही है same. First term into R, R का वैल्यू हम लोग पुट कर देंगे B by A one by N plus one, ठीक है। G two A R square, A B by A one by N plus whole square square, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, इसको सॉल्व करेंगे आप तो हम क्या पाते हैं, B by A one by N plus one. हम आपको बताए भी हैं कि अगर पावर ऐसे ब्रैकेट में रहे, ए का power M whole bracket N, तो क्या होता है एम इंटू एन। ये पावर फार्मूला एट क्लास में आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो ये क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा two by N plus one, ठीक है। वैसे ही आगे इसको सॉल्व नहीं किया मैंने, A R cube A B by A three N plus one, nth term तक वाला G A R the power N equal to A B by A N by N plus one, ठीक है। अब एक्सरसाइज टू सी करते हैं, इसमें क्वेश्चन लिख ही दिया है मैंने लग रहा। हाँ, A by eight by twenty seven और minus five upon one by sixteen के बीच सिक्स GEOMETRIC PROGRESSION रखना है, ठीक है। ये मिक्स नंबर में दिया हुआ है आपको। हाँ, तब क्या होगा, आप मान लेंगे एट बाई ट्वेंटी सेवन और माइनस फिर सिक्स कितना है, G one G two G three four G four G five G six, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का नंबर टर्म, इन दोनों को छोड़ के यहाँ से यहाँ तक नंबर टर्म कितना है मेरा, छः है, ठीक है। One two three four five six, ठीक है। वो एन का वैल्यू कहाँ से कहाँ तक रहता है, यहाँ से यहाँ तक रहता है, ना कि ये दोनों, ठीक है। दोनों के लिए हम लोग टू अलग से लगाते हैं, याद रखना, यहाँ से यहाँ तक। तो फर्स्ट टर्म क्या हो गया मेरा, A by twenty eight by twenty seven, ठीक है।
बी मेरा क्या हो गया, minus five by minus five upon one by sixteen, इसको सॉल्व करेंगे माइनस एटीन, सिक्सटीन फाइव eighty plus one eighty one, ये माइनस अलग से है, ठीक है, माइनस ये नहीं मत करना, सिक्सटीन फाइव जा एटी या minus eighty plus one seventy nine मत लिख देना, यहाँ पर ये माइनस अलग है ऐसे बाहर, ठीक है, सिक्सटीन फाइव जा eighty plus one eighty one by sixteen. Common ratio equal to B by A power one by N plus one minus eighty one by sixteen eight by twenty seven power one N हम बोला था क्या सिक्स, तो सिक्स प्लस वन लेना है, ठीक है। ये क्या हो गया minus eighty one by sixteen into twenty seven by eight power क्या हो गया वन बाई सेवन, पावर हो गया वन बाई सेवन। अब क्या करेंगे हम माइनस एटी वन को एक्सपेंड कर देंगे, ठीक है, three into three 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 nine nine three twenty seven twenty seven three eighty one, twenty seven को लेंगे थ्री थ्री नाइन नाइन थ्री twenty seven, ठीक है। सिक्सटीन को टू टू जा फोर फोर टू जा एट एट सिक्सटीन, ये भी मल्टीप्लाई करेगा, टू टू जा फोर फोर टू जा एट, ठीक। थ्री का पावर क्या हो गया सेवन एंड टू का पावर हो गया सेवन। ये ऐसा मत कर देना कि माइनस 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 मल्टीप्लाई नहीं करना है, ठीक है। टू का पावर सेवन क्या होगा, ये पावर सेवन क्या होता है, ए का पावर एम और बी का पावर एम ऐसा रहता है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जब दोनों पावर सेम हो तो हम होल पावर एम बाहर लिख सकते हैं। और उसके बाद जब ये आ जाएगा ऐसा, तो फिर हम क्या बताए थे अभी ऊपर में बताए थे, ये आ गया मान लो ए बाई बी का पावर एम और पावर एन, तो क्या होगा ए बाई बी का पावर एम इंटू एन, दोनों मल्टीप्लाई हो जाता है, तो वही हो गया seven into one by seven cancel हो गया, माइनस थ्री बाई टू आ गया, ठीक है। ये हमारा कॉमन रेशियो का value minus three by two आ गया। अब पुट करते हैं हम वैल्यू जी वन क्या होगा, first term into common ratio, ठीक है। तो first term eight by twenty seven into minus three by two equal to cancel करेंगे, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, टू फोर जा एट, माइनस फोर नाइन आ गया। A R square eight by twenty seven minus three by two का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन हो जाएगा, निगेटिव है तो पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा, क्योंकि अगर पावर इवन नंबर में हो, सम संख्या में हो, पावर अगर सम संख्या हो या इवन नंबर हो तो हमेशा निगेटिव वाले को क्या हो में चेंज हो जाता है, पॉजिटिव में चेंज हो जाता है, ठीक है। अगर पावर विषम संख्या में हो या ऑड नंबर में हो तो निगेटिव वाला हमेशा निगेटिव ही देगा, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री थ्री या नाइन, टू टू या four is equal to two by three, cancel करेंगे, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, फोर टू या एट, टू बाई थ्री। अब आते हैं इसमें ए आर क्यू, Eight by twenty seven minus three by two का क्यूब, माइनस थ्री का क्यूब क्या होगा, minus twenty seven, three three nine nine three twenty seven, two का क्यूब क्या होगा एट। यहाँ देखिए माइनस आया क्योंकि यहाँ पर पावर क्या है, ऑड नंबर में है, ठीक है, विषम संख्या में। कैंसिल करेंगे twenty seven twenty seven eight eight minus one हो गया। आगे की ओर बढ़ेंगे, A R to the power four eight by twenty seven minus three by two the power four, यहाँ पर पावर इवन नंबर में है तो यहाँ पर हमको जो भी आएगा पॉजिटिव में आएगा। Three three nine nine three eighty one होता है, टू का सिक्सटीन होगा power four, eight to the sixteen cancel, twenty seven three eighty one, three by two हो गया, ये सिक्सटीन है, ठीक है। E five A R to the power five eight by twenty seven minus three by two to power five eight by twenty seven into minus three का पावर फाइव है तो कितना आएगा minus two hundred forty three by thirty two, eight four जो thirty two, twenty seven nine times में टू फोर्टी थ्री को कैंसिल करेंगे माइनस नाइन बाई फोर हो जाएगा। ए का power six, A R power A into R to the power six is equal to eight by twenty seven into minus three by two का पावर सिक्स, माइनस थ्री का power six seven twenty nine होगा, पॉजिटिव आएगा क्योंकि पावर क्या है इवन नंबर में है, एंड टू का पावर सेवन सिक्स क्या होगा सिक्सटी फोर, एट एट या सिक्सटी फोर में एट टाइम्स में cancel, twenty seven twenty seven hundred twenty nine को ट्वेंटी सेवन टाइम्स में ही कैंसिल करेगा क्योंकि ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होता है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, ठीक है, twenty seven by eight finally हमारा आ गया इन तीनों का छः geometric mean, minus four by nine two by three minus one three by two minus nine by four twenty seven by eight, ठीक है। इसके बाद दो क्वेश्चन जो है फर्स्ट सेकेंड सेम क्वेश्चन है तो इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया। अब चौथा नंबर वाला क्वेश्चन हम देखेंगे। यदि दो और एक बटा चार के बीच का गुणोत्तर माध्य ए हो तो ए का मान निकाले। तो सिंपल क्वेश्चन है, जी is equal to क्या है, रूट अंडर ए बी, यही होता है मीन। तो ए बोला है तो जी की जगह हम ए लिख देंगे, is equal to two into one by four, two cancel करेगा रूट के अंदर में ही, वन बाई टू, वन का स्क्वायर रूट क्या होगा वन, और टू का तो स्क्वायर रूट रूट टू ही होगा, ठीक है। वन का स्क्वायर रूट क्या होगा वन, एंड टू का स्क्वायर रूट क्या होगा रूट टू होगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी सिंपल ही है, मगर फिर भी मैंने बताया इसमें। एट और थर्टी टू के बीच के गुणोत्तर माध्य ज्ञात कीजिए, find the geometric mean between eight and thirty two. बस ये फॉर्मूला में बैठा देना है, मैंने बताया था एट और थर्टी का बस एक ही ज्योमेट्रिक मीन बोलेगा, तो ये फॉर्मूला बैठाना है root under A into B, eight into thirty two, two hundred fifty six और टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर रूट क्या होगा सिक्सटीन। ये फाइनली आंसर आ गया, ठीक है। अब हम चलते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन में। सिक्स नंबर क्या बोलता है हमारा, फोर हंड्रेड एट्टी सिक्स और सिक्स के बीच में तीन गुणोत्तर माध्य प्रविष्ट कीजिए, ठीक है। तो इसको हम दूसरे तरीके से बनाएंगे, जो पहला वाला बनाए थे चार पाँच निकालने का तरीका वैसा नहीं, जिसमें कॉमन रेशियो हम निकाले थे। हम देखते हैं यहाँ पर, मानते हैं क्या, let G one G two G three three geometric mean between four eighty six and six, तो ये ले लिए। फर्स्ट वाले को ए से सेकेंड वाले को ए इंटू आर, थर्ड वाले ए आर स्क्वायर, फोर्थ वाले को A R cube and five वाले को A R to power four. तो हम क्या करेंगे, ये लास्ट वाले का कॉमन रेशियो का रेशियो निकालेंगे, ठीक है। A R two common ratio नहीं, सिर्फ रेशियो इनका निकाल रहे हैं, A into R to the power four by A six by four hundred eighty six लिख दिया। ए ए कैंसिल हो गया, बचा क्या, ए ए कैंसिल हो गया और six by four eighty six है तो ये कैंसिल हो गया, क्या आएगा एटी वन, ठीक है। तो मेरा क्या हो गया one by eighty one, R to the power four is equal to one by eighty one, R to the power four इसका क्या हो जाएगा वन बाई थ्री का power whole four, three three nine nine three twenty seven, twenty seven three से एटी वन, ये होल कर सकते हो वन का भी, वन का तो कुछ भी पावर लिखो वन ही आएगा, ठीक है। आर का वैल्यू क्या आ गया वन बाई थ्री, अब बस पुट कर दो, G one is equal to A into R two four, first term क्या है मेरा फोर एटी सिक्स है, फोर एटी सिक्स लिखे into common ratio one by three cancel करो one sixty two, G two A R square four eighty six one by three का स्क्वायर क्या होगा वन बाई नाइन, नाइन से फोर एटी सिक्स को कैंसिल करेंगे फिफ्टी फोर टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा। G three A into R to the power cube is equal to four eighty six into one by three cube, four eighty six one by twenty seven cancel करेंगे एटीन टाइम्स आएगा, तो मेरे को फाइंड हो गया one sixty two fifty four and eighteen, ठीक है, ये आपको फाइंड हो गया। फाइनली एक सेवन नंबर लास्ट क्वेश्चन बचता है जो सेम क्वेश्चन है सिक्स की तरह, बस कुछ नहीं है इसमें। थ्री और वन नाइन्टी टू के बीच में फाइव गुणोत्तर माध्य प्रविष्ट कीजिए, सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ से थोड़ा सा भटकाया है। थ्री और वन नाइन्टी टू के बीच में पांच ऐसी राशियाँ ज्ञात कीजिए, वही चीज़ है, पांच ज्योमेट्रिक मीन फाइंड करना है या पांच ऐसी राशियाँ ज्ञात कीजिए जिसके इस प्रकार बनी सात शब्दों की श्रेणी गुणोत्तर श्रेणी में हो, सेम इसी की तरह हमको निकालना है, ठीक है। इसमें क्या लेना है, ए ये हो गया, आई ये क्या होगा A into R to the power six. थोड़ा सा मैं इसमें थोड़ा सा डिस्कशन कर देता हूँ। ये थ्री था, यहाँ ये थ्री था, ठीक है, और लास्ट वाला क्या है वन नाइन्टी टू है। तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं थ्री जी वन, पाँच बोला है, G two G three G four G five, last ये हो गया वन नाइन्टी टू, ठीक है। ये हो गया मेरा ए, ए ए आर, ये ए आर स्क्वायर, ये मेरा ए इंटू आर क्यूब, ये A into R to the power four into R to the power five, ये A into R to the power six, ठीक है। इसी का रेशियो हम लोग निकाल लेंगे, A R to the power six by A first term last, उसके बाद क्या है one ninety two by three, A A cancel हो जाएगा, थ्री सिक्स एटीन, थ्री फोर जा twelve, R to the power six sixty four, ठीक है। Are to the power six और सिक्सटी फोर का क्या होगा, टू का पावर सिक्स होता है सिक्सटी फोर, तो आर का वैल्यू क्या आ गया टू। अब आराम से आप निकाल लो इसमें पुट करके। फर्स्ट टर्म आपको पता ही है ए, और रेशियो आपको पता ही चल गया, कॉमन रेशियो टू पुट कर दिए इसमें फाइंड हो जाएगा आपका, ठीक है। ठीक है, ओके। अगला वीडियो मैं आज ही डालूंगा हार्मोनिक प्रोग्रेशन का, ठीक है, अगला थर्ड चैप्टर। और इसके बाद वाला जो है आपका एमसीक्यू क्वेश्चन, वो अपने खुद से करें आप, ठीक है, जिससे आपका प्रैक्टिस हो, ठीक।